Hello friends, in the last video हमने देखा था कि rules of converting FOL into CNF। अब ये जो example है उसको हम कन्वर्ट करेंगे, लेकिन example स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि लास्ट टाइम हमने चार प्रेडिकेट्स बनाए थे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे दो ऐड हुए। रीज़न इज कि ये सम सफिशिएंट नहीं है ये प्रेडिकेट्स से, तो यहाँ पे दो एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो। तो एक चीज़ कि कोई भी example में अगर आप अपने प्रेडिकेट्स यूज कर, कर सकते हो और वो वैलिड होने चाहिए। ओके, सो नाउ हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट हमारा है for all x food is x, then it implies likes Ravi x. तो एक चीज याद रखना कि इस तरह के स्टेटमेंट में हम कोई CNF कन्वर्जन नहीं करेंगे, ये एज इट इज रहेगा। हमें बस ये ध्यान रखना है कि हम इंप्लाइज को निकाल देते और क्वांटिफायर्स को निकाल देते और वेरिएबल्स का हम ध्यान रखते हैं। सो नाउ हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट स्टेटमेंट। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्वांटिफायर को निकाल दूंगा और इंप्लाइज को निकालूंगा। तो किस तरह से करूंगा, तो अगर A stands to B है तो उसको हम लिखते हैं A और B। ओके, तो सेम चीज हम ये अप्लाई करेंगे, फूड X एंड और यहां पे मैं नेगेशन ऐड करूंगा, then likes Ravi X। Okay, so आपको समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट स्टेटमेंट को किस तरह से कन्वर्ट किया मैंने, एंड नेक्स्ट स्टेटमेंट को आप कन्वर्ट करते it is quite difficult but easy रहेगा। Now let us see that for all x for all y. तो पहले हम क्वांटिफायर्स को निकाल देते हैं। इट्स सिंपल, ऐसा स्टेप्स ऐसे नहीं होते, बट अगर इसको फास्ट सॉल्व करना है तो पहले क्वांटिफायर्स को निकाल दो। It's x Y तो उसको एज इट इज लिख देना है, eats x comma y and उसके बाद है and negation of killed x और इंप्लाइज हो रहा है फूड से। तो इंप्लीकेशन जैसे ही मैं निकालता हूं तो पूरे स्टेटमेंट पे नेगेशन लग जाएगा। तो इंप्लाइज निकालता हूं तो यहां पे आ जाएगा और एंड फूड वाई। ओके, अब यहां पे जगह नहीं है मेरे पास बोर्ड पे, तो मैं इसको इसी के अंदर सॉल्व करूंगा, तो आप अपनी बुक में स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना। सो, नेगेशन को जैसे ही हम अब इसका स्कोप सॉल्व करना है, आपको याद होगा सेकेंड रूल, तो नेगेशन का स्कोप सॉल्व करना है। तो फर्स्ट अगर हम इस पे लगाएंगे तो सिंपली ये ब्रैकेट चली जाएगी और नेगेशन इस पे लगेगा। ओके, और नेगेशन में जब भी ए और बी इस तरह से होता था, ए एंड बी, तो हम क्या करते थे, नेगेशन ऑफ ए और नेगेशन ऑफ बी, अगर ये पूरी ब्रैकेट पे नेगेशन होता था। तो यहाँ पे भी कुछ इस तरह से था बिकॉज यहाँ पे एंड था। तो जैसे ही मैंने इस पे नेगेशन लगाया तो ये साइन चेंज हो जाएगी और से और यहाँ पे नेगेशन आया तो यहाँ पे भी नेगेशन आ जाएगा। तो यहाँ पे एक ऑलरेडी प्रेजेंट था तो दूसरा नेगेशन आ जाएगा। That means negation into negation हम चेंज करके सिर्फ इसको नॉर्मल कर देंगे और ये ब्रैकेट हट जाएगा। ओके, सो अब इसको प्रिसाइजली लिखते हैं तो लेट अस राइट हियर, इसको हम किस तरह से लिखेंगे, किल्ड एक्स और food Y. Okay, now this sentence is converted into CNF. अब नेक्स्ट, नेक्स्ट सेंटेंस पे, सॉरी नेक्स्ट FOL पे जाते हैं तो ईट्स अजय पीनट्स, और यहाँ पे एंड यूज किया गया है अलाइव अजय, तो यहाँ पे सिंपली इसका कोई चेंजेस नहीं होगा, it will be as it is. तो ये हमें यहाँ पे ऐसे ही लिख देना है, तो eats Ajay peanuts and alive Ajay. Okay, and the last statement, इसको हम कन्वर्ट करते हैं, तो इसको किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, फर्स्ट तो क्वांटिफायर निकाल देना है और फिर इम्प्लीकेशंस निकालने हैं। तो इम्प्लीकेशंस निकालने के लिए हम सिंपली इसको और में कन्वर्ट कर देंगे और अलाइव एज इट इज रहेगा, अलाइव एक्स, और यहाँ पे आगे नेगेशन लगेगा, तो किस तरह से हो जाएगा नेगेशन, और ये ऑलरेडी नेगेशन है killed X. Okay, negation into negation remove कर देंगे, सो सिंपली चेंज हो जाएगा। सेम वे अगर मैं इसको कन्वर्ट करूंगा तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा। So now as you can see कि हमने ये पूरा FOL CNF में कन्वर्ट कर दिया है और अब ये CNF का यूज करके हम resolution graph ड्रॉ करेंगे एंड फाइनली हमारा सम यहाँ पे कंप्लीट होगा। So let us continue and move forward. Now we will see कि resolution graph किस तरह से बनाएंगे, लेकिन resolution graph बनाने से पहले मैंने लास्ट में एक आपको CNF में एक बताया नहीं था एक सेंटेंस के लिए कि यहाँ पे सेंटेंस में था Ajay eats peanuts so is alive, इस तरह का सेंटेंस था और यहाँ पे एंड था। लेकिन CNF में हम ऐसे स्टेटमेंट को डिवाइड कर सकते हैं, divide I mean to से कि ये दोनों प्रेडिकेट को अलग-अलग कर सकते हैं। ओके, सो ये चीज आप करेक्ट कर लेना and let us move to the resolution graph. Resolution graph वो कहां से शुरू होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, please be concentrated in this part. तो resolution graph कहां से शुरू होगा कि हमारा जो प्रूफ स्टेटमेंट था यानी कि नॉट लाइक्स रवि पीनट्स, ये हमने स्टार्ट में बनाया था नेगेट स्टेटमेंट के साथ। ओके, तो ये स्टेटमेंट में अभी आपको देखना है कि लाइक्स वाला जो प्रेडिकेट है वो हमारे रूल्स में कहाँ पे है, यानी कि CNF में कहाँ पे है। तो लाइक्स यहाँ पे है, ओके, लाइक्स के अंदर पैरामीटर पास किया गया रवि एंड एक्स। ओके, तो रवि एंड एक्स, अब यहाँ पे एक्स क्या है, पीनट्स है, तो हमें यही प्रेडिकेट को पूरा यहाँ पे लिखना है। सो, मैंने नंबरिंग दी है वन टू फाइव, बट यहाँ पे नंबर लिखा है बिकॉज मेरे पास स्पेस नहीं है लिखने के लिए। So you have to write full, यानी कि जो भी प्रेडिकेट पूरा है वो आपको यहाँ लिखना है। अब हम पास क्या कर रहे हैं, एक्स की जगह पे पीनट्स, यानी कि यहाँ पे जो एक्स है उसकी जगह पे पीनट्स पास कर रहे हैं। तो ये प्रेडिकेट में जो भी यहाँ का जो कॉमन पार्ट है, यानी कि लाइक्स वाला जो कॉमन पार्ट है वो एलिमिनेट हो जाएगा, और जो फूड पार्ट है यानी कि ये जो नेगेट ऑफ फूड है वो एज इट इज आपको लिखना है, बट एक चेंज के साथ कि यहाँ पे एक्स था लेकिन यहाँ पे एक्स की जगह पे होगा पीनट्स। आई होप समझ में आ रहा है। लेट अस मूव नेक्स्ट, आप समझ जाओगे। अब फूड पीनट्स में क्या है, अब, अब आपको नेक्स्ट प्रेडिकेट्स देखने हैं। तो नेक्स्ट प्रेडिकेट में फूड कहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे आ रहा है। ओके, तो अब फूड के साथ कौन सा वेरिएबल है, वाई, तो वाई की जगह पे आपको क्या पास करना है, पीनट, तो हम वाई की जगह पे पीनट्स पास कर रहे हैं और ये पूरा प्रेडिकेट हम यहाँ पे लिख देंगे। नाउ ये पूरा प्रेडिकेट हमने लिख दिया और इसमें से जो कॉमन पार्ट था यानी कि फूड के साथ जो फूड था वो एलिमिनेट हो जाएगा और उसकी जगह पे ये जो पूरा पार्ट होगा वो हमें यहाँ पे लिखना है। नाउ द थिंग इज कि जहां पे भी वाई आ रहा है वहां पे हमें पीनट्स पास करना है, ये आपको चेंज हर बार करना है। तो यहाँ पे मैंने पीनट्स कर दिया। Now let us move forward कि अब यहाँ पे हमें देखना है ईट्स और किल्ड कहाँ पे आ रहा है। तो ईट्स कहाँ पे आ रहा है, तो इसके बाद के प्रेडिकेट में ईट्स आ रहा है। Okay, we have to not see, मैंने पहले ही बोला कि इसको हमने अलग कर दिया है, तो ये अलग प्रेडिकेट, ये अलग CNF है और ये अलग है। तो ये हमने देखा ईट्स अजय पीनट्स, तो ईट्स अजय, अब यहाँ पे पीनट्स की जगह पीनट्स कॉमन आ रहा है बट एक्स की जगह पे अजय है, देयरफॉर एक्स की जगह पे अजय पास करना है। तो ये पूरा प्रेडिकेट हमें यहाँ पे लिख देना है। Okay, now the next thing is कि एक्स की जगह पे अजय पास किया तो हम क्या करेंगे, सिंपली ईट्स और ईट्स कॉमन है तो हमने निकाल दिया, लेकिन अब यहाँ पे कुछ नहीं रह रहा है बट हमारे जो ग्राफ के अंदर एक पार्ट रह रहा है तो इसको ही कैरी फॉरवर्ड कर देना है, बट एक चेंज के साथ कि एक्स की जगह पे हम अजय पास कर रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि आपके पास प्रेडिकेट में कुछ नहीं रहेगा बट यहाँ पे कुछ रहेगा तो उसको कैरी फॉरवर्ड करना है, ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ पे कुछ होना चाहिए। Okay, now comes the next one, killed Ajay. तो किल्ड अजय में हमें देखना है कि हमने जो न्यू CNF बनाया उसमें से हम ले सकते हैं। तो आप अगर किल्ड यहाँ से लेते हो और यहाँ से लेते हो डजेंट मैटर, बट बात एक ही होगी। तो मैंने यहाँ से किल्ड लिया है तो मैंने ये किल्ड का यूज किया है, एंड सॉरी फॉर दिस, यहाँ पे मैं फाइव रख देता हूँ।
तो किल्ड मैंने यहाँ से लिया है, देयरफॉर किल्ड अजय, तो एक्स की जगह पे अजय पास किया और किल्ड कॉमन है तो यहाँ पे रहेगा नॉट अलाइव और एक्स की जगह पे अजय लिख दिया। बट द थिंग इज यहाँ पे है not alive, not alive Ajay, तो अब यहाँ पे क्या प्रेडिकेट यूज करेंगे, कौन सा CNF का रूल यूज करेंगे? तो नाउ द थिंग इज यहाँ पे हमें नॉट अलाइव ये लेके आगे नहीं बढ़ना है। अगर आप हमारे CNF में नोटिस करोगे तो एक पहले से ही एक हमारा CNF है अलाइव अजय, जो कहता है कि अजय इज अलाइव और रेजोनेंस ग्राफ कहता है नॉट अलाइव, बट हम बिलीव करते हैं फैक्ट्स पे, तो हम इसको राइट मानेंगे और यहाँ पे ये स्टेटमेंट मान लेंगे कि ये जो है वो गलत है और यहाँ पे अलाइव अजय लिख के हमने टर्मिनेट कर दिया। Okay, now the thing is कि ये जो हमने देखा कि इसको गलत प्रूव करके हमने क्या किया, हमने ये रेजोनेंस ग्राफ को नेगेट करके जो प्रूव किया था, यानी कि नॉट लाइक्स रवि पीनट्स, ये रॉन्ग है, that means Ravi like peanuts इस तरह का स्टेटमेंट हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट को हमें ट्रू प्रूव करना था कि ये चीज़ गलत है, तो हमने इसको ट्रू प्रूव कर दिया कि ये चीज़ गलत है and now the statement here ends. यही चीज़ को हम कहते हैं कॉन्ट्राडिक्शन। ओके, कॉन्ट्राडिक्शन के बहुत सारे मीनिंग है, बट यहाँ पे हम कुछ इस तरह से लेंगे। It was in a simple language मैंने मीनिंग आपको एक्सप्लेन किया। Thank you so much for watching my video. I hope आपको ये resolution की पूरी सीरीज समझ में आई है and subscribe to my channel. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much.